शुक्रवार दोपहर पंजाब में भारतिय वायो सेना का एक फाइटर प्लेन क्रैश हो गया नवा शहर जिले के चुहाडपुर में मिक-29 क्रैश हो गया और पाइलिट ने प्लेन क्रैश होने से पहले अपनी चान बचा लिए पाइलिट M.K. पांडित की हालत गंभीर बनी हुई है और उन्हें सिवल अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराया का है आपको बता दें कि मिक-29 के क्रैश होने की खबर पाकर आसपास के लोग घटना स्पल पर पहुँँचे और लोगों ने देखा कि फाइटर प्लेन दुलगतना प्रस दोगरा है और पाइलिट भी वहीं पास में जखमी पड़ा हुआ है स्थानिय लोगों ने देरी नग करते हुए तुरंट पाइलिट की जान बचाने की कोशिश की और उसे जल्द भी फरस्टेट दिया इस वीडियो को पंजाब की सीन कैप्टन अमरंदर सिंग ने ट्वीट किया है और ट्वीट कर लोगों को पाइलिट की मदद करने के लिए धन्यवाद कहा है बता दें कि इस विमान के क्रैश होने के बाद काफी देर तक विमान में विस्पोट होते रहे जिसकी वजह से जिस खेट में ये विमान गिरा था वहां आग लग गई और पूरा खेट चल कर खाक हो गया मिग 29 विमान फ्लाइंग कॉफिन के नाम से बदनाम है इस विमान के कई बार क्रैश होने के खबरे भी आ चुकी है New Stats झाल झाल झाल